नमस्कार भारत, जय हिंद साथियों। MPTET जो कि जिसका आगाज हुआ था 5 मार्च 2022 को और 26 मार्च को उसका पेपर लास्ट है। उस पेपर में अभी तक के जो रुझान मिले हैं पूरी तरह से 5 तारीख के से अभी तक के पेपर में बच्चों के नंबर कंसिस्टेंटली कम आ रहे हैं। शुरुआत में पेपर थोड़े से इजी थे, अभी जो जो पेपर की तरफ जा रहे हैं पेपर थोड़ा सा टफ आ रहा है। शुरुआत में सीडीपी अच्छी आ रही थी, ईवीएस टफ था, ईवीएस आपका टफ था। अभी ईवीएस तो टफ है ही है, सीडीपी भी टफ आने लग गई है। कहीं ना कहीं maths ही ऐसी बची है जो बच्चों को थोड़ा सा इजी लग रही है। अब आने वाले समय में क्या maths टफ तो नहीं हो जाएगी? बच्चों के अंदर बड़ा सा डर लग रहा है। जिनका पेपर अभी 20 तारीख, अट्ठारह, सोलह तारीख, 17 तारीख, 18 तारीख को है पेपर, जिनका पेपर अभी हो चुका है उनको भी डर लग रहा है। जो अच्छे पढ़ा-, पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं उनके किसी के 90 से ऊपर आए हैं, 90 प्लस ही आ रहे हैं। तो बहुत सारे बच्चे ये बोलते हैं कि सर क्या इन नंबर में हम सर्वाइव कर पाएंगे या नहीं। मैं एक बात बताता हूं, एक परीक्षा होती है 2021 में और उस परीक्षा में बच्चों के नंबर 130 आते हैं। ठीक, बच्चा बड़ा खुश होता है, इतना खुश होता है कि मैं कह रहा हूं कि अपने पड़ोस में मिठाइयां बांटाता है, मेरे 150 में से 120 नंबर आए, मजा आ गया, अब तो मेरा सिलेक्शन हो गया। जब उसी एग्जाम की मेरिट लिस्ट आती है तो उस मेरिट लिस्ट में उसका नाम ही नहीं होता। वेटिंग तो दूर की बात है, उसका मेरिट लिस्ट में नाम नहीं होता। क्या आपको ऐसी खुशी चाहिए? नहीं, क्या आपको ऐसी खुशी चाहिए क्या? मैं बात कर रहा हूं अपने ही पड़ोसी राज्य रीट की, यानी यूं कह सकते हैं राजस्थान में रीट की एग्जाम होती है। एक बच्चा 130 नंबर लाता है, एक बच्चा 120 नंबर लाता है और वो खुश हो जाता है कि मैं सिलेक्ट हो गया क्योंकि मैं तो 80% नंबर ले आया, मैं तो 90% नंबर ले आया। बट किंतु परंतु वहां पर जब उसका मेरिट लिस्ट, मेरिट लिस्ट का मतलब होता है अभी तो सेकंड मेरिट लिस्ट भी जारी होगी, जहां पर हो सकता है कि 135 वाला बच्चा भी सिलेक्ट न हो पाए। तो क्या हमें ऐसी फालतू की खुशी चाहिए? नहीं चाहिए सर। पेपर टफ होना चाहिए सर। मैं बताऊं आपको, जिससे क्या होता है, गधे गुलाब जामुन ना खाए सर। हर किसी के नंबर कुछ भी आ जाए पता नहीं चलता है। जो पढ़ने वाले हैं उनके नंबर बिल्कुल बहुत अच्छे आ रहे हैं, और अच्छे का मतलब होता है टफ पेपर है, कोई बात नहीं, किसी के 90 आ रहे हैं, न-, 95 आ रहे हैं, 102 आ रहे हैं, 103 आ रहे हैं, 110 आ रहे हैं। मैं कह रहा हूं बेस्ट नंबर है, 110 नंबर वाला बेस्ट है सर, उसका सिलेक्शन होगा। अगर आपको मेरी बात पे विश्वास नहीं हो तो 3 महीने बाद, 2 महीने बाद जब मेरिट लिस्ट आएगी तब आपको पता चलेगा सर। कारण बताता हूं, कारण ये है बेटा कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि पेपर टफ आता है ना सर, तो लोग अपना आपा खो देते हैं सर। उस एग्जामिनेशन हॉल में सबसे ज़्यादा आपके धैर्य की परीक्षा होती है सर। आपको 50 क्वेश्चन के ढेर में से केवल 10 ही क्वेश्चन आ रहे हैं और 40 क्वेश्चन को बहुत सोच सोच के करना पड़ रहा है क्योंकि तथ्यात्मक क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं सर।
अगर यही हम हमारे रीट की देख लेते हैं तो रीट में सर सीडीपी में 30 में से 25 क्वेश्चन तथ्यात्मक आते हैं। ये किसका दिया, ये परिभाषा किसने दी, ये उदाहरण किसका है, ये किसका सिद्धांत है, उस सिद्धांत में तीसरा चरण कौन सा है। अरे सर ऐसे तो क्या है कि बच्चा, मैं कह रहा हूं कि रटने पर चला जाता है, तो वो रटने के ऊपर जोर दे रहा है, पर कहीं ना कहीं MPTET का जो पेपर आ रहा है वो सीखने के ऊपर बोल दे रहा है। हमारा एनसीएफ 2005 के अकॉर्डिंग पेपर आ रहा है, ये बात मान लीजिए आप, ठीक है। तो इसलिए किसी भी प्रकार पे कम अंक आ रहे हैं आप डरिए मत। पेपर का कठिन आना आपके लिए फायदेमंद है सर। अगर पेपर का कठिन नहीं होगा तो इस बात की आप बात मान लीजिए कि राजस्थान वाले सर जितनी भी कोचिंग क्लासेस है वो तथ्यात्मक प्रश्नों को बहुत अच्छा करवाती है सर, क्योंकि उनका पेपर सर ऑफलाइन होता है, एकमात्र पेपर आता है, तीस ही क्वेश्चन सीडीपी के, तीस ही क्वेश्चन ईवीएस के आते हैं, तो लगभग लगभग वो हज़ार दो हज़ार क्वेश्चन का कलेक्शन करवा के वो तीस में से तीस लाने का पूरा प्रयास कर लेते हैं। परंतु वो बच्चों के आगे तो ध्यान रखिएगा, MPTET में आप सब बाहर हो जाओगे, क्योंकि उनकी तथ्यात्मक के ऊपर बहुत ज़्यादा पकड़ है। तो इसलिए मैं आपसे फिर निवेदन करता हूं कि अगर आप MPTET अभ्यर्थी हो और वो मध्य प्रदेश से निवास करते हो तो आपका पेपर का कठिन आना आप सोचिए, इट्स गुड, टफ कंडीशन है, गुड। बस अपना धैर्य बना के रखिए, उस पेपर में आप अपना सर्वोच्च दीजिए, डरिए मत सर, इस बात को ध्यान रखिए। डर लग रहा है, मत डरिए सर। क्या होगा मैं फिर बता रहा हूं, सिलेक्शन होगा, आपका चयन होगा सर, इस बात को आप मान लीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ पे पोस्टें सर ग्यारह दस हजार से ऊपर है और दस हजार प्लस पोस्टें हैं सर। तो इस बात को भी मान लीजिए कि जो हमारे यहाँ पर एमपी में जो गरीब विद्यार्थी हैं उनका ईडब्ल्यूएस में, जनरल में ईडब्ल्यूएस में आ गया, एससी एसटी ओबीसी, क्योंकि जितने भी बाहर के राज्य हैं वो जनरल कैटेगरी में फाइट करेंगे, तो कहीं ना कहीं सर आपके लिए बेनिफिट रहेगा। कम नंबर हैं, चिंता मत करिए सर, टेंशन मत लीजिए। बस मेरा एक ही निवेदन है सर कि अपने पेपर जितने भी बच्चों के बचे हुए हैं वो बिल्कुल ईमानदारी के साथ दीजिए, अपनी जो चीज़ें आपने पढ़ी है उसी को रिवाइज करिए, आपका सिलेक्शन तय है सर। ठीक है, थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।